तो हे व्हाट्सअप गाइस, तो आज को एक और नई वीडियो के साथ। तो I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो यार मुझे काफ़ी सारे कमेंट आ रहे होते हैं कि भाई यार कोई अच्छा सा लिनक्स का सेटअप बताओ एंड आप कौन सा सेटअप यूज़ करते हो यार वो हमें दिखाओ। एंड यार इसके लिए अगर हम लॉन्ग रेंज में फाइट लेते हैं तो हमें कौन सा सेटअप बनाना चाहिए अपने लिनक्स के लिए, या फिर कौन से वेपन्स लगाने चाहिए और मॉड्यूल्स में हमें क्या क्या चीज़ें लगानी चाहिए और कौन सा पायलट हमें यूज़ करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आज मैं आपकी क्लियर कर देने वाला हूँ इस वाली वीडियोज़ के अंदर। एंड इसमें आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ और अपना सेटअप भी दिखाने वाला हूँ। जैसे कि सबसे पहले आप यहाँ पर मेरा सेटअप देख लो। यहाँ पे मैंने लिनक्स लिया जो कि एम के टू तक अपग्रेड है, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पे इसके जो वेपन्स लिए मैंने बाहू स्ट्राइक इसके वेपन्स मैंने यूज़ किए। हैवी वेपन्स इसमें दो लगते हैं, ये आपको पता ही है, ठीक है। एंड वेपन्स में देखो मैंने जो बायू स्ट्राइक यूज़ किया उसका यहाँ पे डैमेज दिखा देता हूँ एम के टू का। तो यहाँ पे सत्रह हज़ार तीन सौ तेरह का मुझे डैमेज मिलता है एंड डेढ़ सौ मीटर की रेंज पे ये वर्क करता है। और ये शील्ड ब्रेकर है, ठीक है। सबसे बढ़िया चीज़ है कि शील्ड ब्रेकर है एंड ये शील्ड ब्रेक करके किसी को भी मार सकता है, तो काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। तो भाई ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाला सेटअप एंड मैं इसी को यूज़ करता हूँ। ये मेरा सेटअप हो गया। एंड यार जिसका जिसका भी एम अच्छा नहीं है या उनका एम फिक्स नहीं होता, बंदे पे उनका एम जाता ही नहीं है, तो भाई उसके लिए जो वेपन्स अच्छा है वो मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे सेस्टस यूज़ कर लेना, ठीक है। काफ़ी बढ़िया लॉन्ग रेंज में फाइट ले सकते हो एंड यहाँ पे, और आपका सेस्टस जो है ना भाई बहुत अच्छा एम बना देगा आपको। जिधर भी आप टारगेट करोगे उधर ही आपका एम बहुत ज़्यादा फिक्स हो जाएगा एकदम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेकंड थर्ड आता है यहाँ पे डेकी। तो भाई जिनका एम बिल्कुल भी अच्छा नहीं है तो भाई वो इसको यूज़ मत करना, ठीक है। जिनका एम बहुत बढ़िया फिक्स है एकदम से, जो बिल्कुल एकदम प्रॉपर बंदे पे खुलता है एम, तो भाई वो तभी इसी को यूज़ करना डेकी को, बाकी इसके अलावा यूज़ मत करना, ठीक है। क्योंकि इसका इस पर एम बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर आपका एम अच्छा है तभी आप इसको यूज़ करना, ठीक है। उसके बाद क्लोज रेंज में आपको कौन सा यहाँ पे गैलोरी जो है ना क्लोज रेंज में आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी बढ़िया डैमेज भी है इसका, छः हज़ार तीन सौ पच्चीस का डैमेज आप देखते हो। तो ये वाला सेटअप आप बना लेना क्लोज रेंज के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे सेटअप में मैंने यहाँ पे सेटिकेट पायलट यूज़ किया है। एंड यहाँ पे भाई देखो मैं नहीं बोलूँगा कि आपको सेटिकेट यूज़ करो, क्योंकि सेटिकेट मैंने यूज़ करके देख लिया है, इसकी स्किल इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। बट यहाँ पे एक और पायलट है मैं दिखा देता हूँ आपको, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। उस टाइम ये मेरे पास नहीं था तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पे अपने लिनक्स के साथ यहाँ पे ऐड नहीं किया था। लेवी, यहाँ पे जो लेवी पायलट है वो काफ़ी बढ़िया है भाई, इसकी जितनी भी स्किल है ना काफ़ी ज़्यादा औसम है, ठीक है। तो भाई बेसिकली अगर आप यूज़ करोगे पायलट, अगर आपके पास ये पायलट है तो भाई इसी को यूज़ करना है लिनक्स के साथ, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल आपके रोबोट को बना देगा, ठीक है। एंड भाई उसके साथ यहाँ पे मैं और चीज़ें आपको दिखाता हूँ कि मैंने ड्रोन्स में यहाँ पे देखो लिनक्स में मैंने यहाँ पे कैस्ट्रल यूज़ किया है, ठीक है। बाकी आप कोई और भी यूज़ कर सकते हो, बट यहाँ पे मेरे को क्लोज रेंज के लिए काफ़ी बढ़िया लगता है। एंड यहाँ पे ये अपग्रेड नहीं है पूरा, बट मैं इसको जल्दी अपग्रेड कर देने वाला हूँ, ठीक है। तो ये काफ़ी बढ़िया है, ओके। तो बाकी और भी ड्रोन यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं मॉड्यूल्स की कि मॉड्यूल्स में आपको क्या क्या चीज़ें यूज़ करनी चाहिए। तो मॉड्यूल्स में आ जाते हैं। यहाँ पे देखो मैंने गाइस मैं अपने अपने अलग सेटअप हो सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे यूज़ किया इम्यून एम्पलीफायर, ठीक है। तो मुझे इम्यून एम्पलीफायर यूज़ कर, किया मैंने इसमें यहाँ पे, जिससे कि मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। एंड यहाँ पे मेरे जो जो मेरा जो रोबोट्स है एंड उसकी जो स्पीड है वो भी थोड़ी इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे देखो स्पीड जो है वो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति हावर्स की स्पीड यहाँ पे इसकी इंक्रीज़ कर देता है। अगर इसको आपको छः लेवल तक अपग्रेड कर लेते हो तो काफ़ी बढ़िया बूस्टअप आपको मिल जाता है, ठीक है। एंड यहाँ पे एक्स्ट्रा ड्यूरेबिलिटी आपको पाँच परसेंट मिलती है, कंट्रोल इफेक्ट आपको तीन तीन मिलता है एंड इफेक्ट लिमिट आपको यहाँ से मिल जाती है। इसके बाद मैंने यूज़ किया इसके अंदर रिपेयर एम्पलीफायर, जो कि आपके रोबोट को हील कराता रहता है एंड उसको कंटिन्यू रिपेयर करता रहता है। एंड उसके बाद यहाँ पे यूज़ किया है लास्ट स्टैंड। तो लास्ट स्टैंड आप देख सकते हो यहाँ पे आपको थ्री होल्ड मिल जाता है ट्वेंटी परसेंट का, काफ़ी बढ़िया है। तो इम्यूनिटी ड्यूरेशन आपको थ्री पॉइंट फाइव सेकेंड मिल जाता है, ठीक है। तो यार ये काफ़ी बढ़िया, जब आप खेल रहे होते हैं गेम्स के अंदर तो आपकी जो एच पी होती है उसको होल्ड कर देता है, ठीक है। अगर आप इसको सिक्स लेवल तक अपग्रेड कर लेते हो तो बहुत ज़्यादा पावरफुल आपके रोबोट को बना देता है। आपको चाहे सारे पीटते रहे मिलके तब भी आपकी एच पी कम नहीं होती है कुछ टाइम के लिए, थ्री पॉइंट फाइव सेकेंड के लिए, ठीक है। तो अभी हमारा जो सेटअप है वो पूरा एकदम से रेडी है एंड इसकी अब हम करते हैं टेस्टिंग और देखते हैं कितना ज़्यादा पावरफुल है ये सेटअप, और आपको भी इसका थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। तो चलो गेम में चलते हैं, गेम्स को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से हमने जो डोमिनेशन मोड है वो एक्टिवेट कर लिया है एंड यहाँ पे हम ले लेते हैं सबसे पहले क्रीसेस। एंड यहाँ पे हम जो फ्लाइट रोबोट है उनको मारने की कोशिश करेंगे लॉन्ग रेंज में। तो यहाँ सामने एक बंदा, इसको डैमेज देते हैं। ओके वन एच, अरे भाई हाफ एच पी कर दिया मैंने इसको, ठीक है। पर ये बच गया क्योंकि डेकी का वहाँ तक एम नहीं जा पाया छः सौ मीटर की रेंज पे, तो ये इसी वजह से बच गया क्योंकि आठ सौ मीटर की रेंज पे था। तो यहाँ पे और बंदे को देखते हैं। ओके यहाँ साइड से एक बंदा आ रहा है लिनक्स वाला, इसको यहाँ पे डैमेज देने की कोशिश करता हूँ मैं। Okay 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 damage तो पड़ा है पड़ा है पड़ा है। ओके यहाँ पे हाफ एच पी के समथिंग मैंने इसको कर दिया। एंड यहाँ पे फिर से यार ये वाला बंदा आ गया, इसको यहाँ पे डैमेज देते हैं। इस बार इसका किल मिल जाएगा डेकी से I think. Okay यार थोड़ा सा और, एक और एक और। ओके यहाँ पे किल मिल चुका है। यहाँ पे दो किल मिले हैं मेरे को, एक असिस्ट का किल मिला है जो कि मेरे फ्रेंड्स ने मारा है एंड एक मेरे को प्रॉपर सामने वाले से किल मिला है, ठीक है। चलो गाइस अब और फिर से आगे की तरफ चलते हैं। ऑफियन वाला बंदा सामने की तरफ है, इसको यहाँ पे एम करने की कोशिश करता हूँ मैं थोड़ा डैमेज देने की एंड इसको यहाँ पे डैमेज देते हैं। ओके यार ये कवर में चला गया, बच गया भाई, ये काफ़ी बढ़िया दिमाग लगा बंदे ने, कवर चला गया एकदम से। एंड ये वाला बंदा इसको मारूंगा तो इससे पहले तो मेरे बंदे इसको मार देंगे। एंड यहाँ पे इन्होंने इसको फिनिश कर दिया है तो अपनी टीम वालों ने। ओके यहाँ पे मैं फ्लाई रोबोट को मारने की कोशिश करूँगा ज़्यादातर, क्योंकि यार लॉन्ग रेंज में मुझे वही काफ़ी ठीक रहेगा। या छः सौ मीटर की रेंज पे यहाँ पे सेरफ है। ओके इसको देते हैं डैमेज। ओ ओ ओ भाई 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 भाई, अरे भाई वन एच पी, ओ भाई थोड़ा सा और थोड़ा सा और डेकी से मारता हूँ, डेकी से डेकी से। ओके डबल किल यहाँ पे हो चुका है। एंड यहाँ पे एक स्ट्राइक कर देते हैं इसके ऊपर। इसका एच पी देखो कितना हो गया भाई इसका एक एक स्ट्राइक करने पे। एंड यहाँ पे इसको डैमेज तो जा रहा है। ओके यहाँ पे किल मिल गया, असिस्ट का किल मिला है, बंदे ने मार दिया, ठीक है। मेरे को किल नहीं मिला पर असिस्ट का किल तो मिल गया, ठीक है।
चलो हम थोड़ा सा और आगे की तरफ जाने की कोशिश करते हैं। एंड ये मुझे लग रहा है ये वाला जो बंदा है भाई, इसको मारते हैं एक मिनट। ये अभी कवर में है पूरा, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे एक बार किल करने की कोशिश करता हूँ। चलो यहाँ पे इसको डैमेज दिया हूँ, बट भाई इसको डैमेज पड़ा है, हाफ डैमेज पड़ा है, बच गया यहाँ पे। ओके भाई ये कौन बंदा आ गया भाई? ओ यार मेरी वन एच पी हो गया मैं भाई, क्या ही बंदे ने दिमाग लगाया ना मेरे को। जैसे मैंने यहाँ पे अपना एबिलिटी को यूज़ किया, तुरंत यहाँ पे बंदे ने मेरे पे अटैक कर दिया, ठीक है। एंड मेरी एच पी देखो भाई कितनी कम है, थोड़ा सा हील करने दो। तो देखो यहाँ पे रिपेयर एम्पलीफायर का काम यही होता है कि आपको कंटिन्यू ऐसे हील कराता रहता है। एंड यहाँ पे भाई मैं मरने वाला हूँ। ओके भाई यहाँ पे पीछे की तरफ आना पड़ेगा यार, इसने तो यार दो वेपन्स भी शहीद कर दिए। एंड यहाँ पे भाई मैं पूरा यहाँ फिनिश हो चुका हूँ। एंड यहाँ पे अब बात आती है अपने लिनक्स की, तो अब यहाँ पे हम लिनक्स से फाइट लेने वाले हैं और देखते हैं आज से कितने किल कर पाते हैं हम लोग, ठीक है। चलो मैं थोड़ा सा एग्रेसिव फाइट करने वाला हूँ इससे। सामने एक बंदा है, इसको पहलते हैं सबसे पहले। ओके चल नीचे आ जा, one two and three and go. चलो भाई यहाँ पे असिस्ट का किल मिल चुका है एक, यहाँ पे एक बंदा गया, फिनिश हो गया। एंड मैं फिर से आगे की तरफ जाने की कोशिश करता हूँ, इसको थोड़ा डैमेज दूँ या नहीं दूँ, चलो इसको नहीं देते, आगे की तरफ चलते। ओके यहाँ पे आगे की तरफ डैगन वाला बंदा है, मैं इसके पास जा रहा हूँ यहाँ पे इसको फिनिश करने। देखो इस वाले वेपन का ये काम है कि अगर शील्ड ब्रेक करके भी ये बंदों को मार दे रहा है, ठीक है। मतलब उसकी शील्ड शील्ड लगा रखी है उसने, बट यहाँ पे फिर भी मैं शील्ड ब्रेक करके इसको मार दिया हूँ, यहाँ पे किल कर दिया हूँ। एंड मैंने साथ में फेस शिफ्ट यूज़ किया था, उसका काम ये होता है कि जब आपको बंदे डैमेज दे रहे होते हैं तो आप फेस शिफ्ट कर सकते हो। ओके एंड यहाँ पे भाई इसको मारने की कोशिश करता हूँ। एंड चल चल चल, एक और एक और एक और, इसका बंदा इसको हील करा रहा है, बट यहाँ पे भाई मैं इसको मारूंगा जरूर, चाहे कुछ भी हो जाए। ओके एक और एक और पड़ जाए। ओके एबिलिटी यूज़ की मैंने, यहाँ पे फिनिश हो गया है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला बंदा भाई कितना घुसा जा रहा है अंदर की तरफ, तो भाई इसको मारते। देखो यहाँ पे इसने अपनी शील्ड यूज़ किया, बट यहाँ पे इसको डैमेज पड़ रहा है क्योंकि मैं यहाँ पे शील्ड ब्रेक करके इसको मार रहा हूँ। मेरे जो वेपन है वो शील्ड ब्रेक करके मारते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ट्रिपल किल हो चुका है। एंड यहाँ पे देखो मेरी ग्रे एच पी ऊपर की तरफ आप देखो होल्ड हो रखी है, ठीक है। मतलब मेरे को डैमेज भी पड़ रहा है बट वो वहीं की वहीं है, ठीक है, कुछ टाइम के लिए, थ्री पॉइंट फाइव सेकंड के लिए। तो आपके जो लास्ट स्टैंड यूज़ करते हैं उसके उसका काम यही होता है कि वो आपकी जो एच पी है उसको यहाँ पे होल्ड कर लेता है, ठीक है। तो आपको I think ये समझ आ गया होगा। लेकिन यहाँ पे मैं फिनिश भी होने वाला हूँ क्योंकि यहाँ काफ़ी ज़्यादा ही डैमेज पड़ चुका है मुझे। एंड यहाँ पे I think गया मैं। ओके यहाँ पे मैं फिनिश हो चुका हूँ, ठीक है। आपको ये चीज़ तो समझ आई होगी कि वो जो एच पी होती है वो वहाँ पे होल्ड हो जाती है, जब आपको वो डैमेज देते हैं तो लास्ट में वो होल्ड हो जाती है, ठीक है। अगर आपने उसको अच्छा खासा अपग्रेड कर रखा है तो फिर वो फुल भी एच पी होल्ड हो जाती है। ओके तो यहाँ पे हमने ले लिया अपना ओके स्काई रोज ले लिया। एंड मैं थोड़ा सा आगे की तरफ जा रहा हूँ, कोई बंदे के यहाँ पे ये बंदा तो यहाँ पे इस वाले बंदे को मारने की कोशिश करते हैं, इसके जस्ट पीछे मैं आया हूँ। यहाँ पे भाई फैंकबो वाले वेपन से मैं इसको मारने की कोशिश करूँगा। एंड यहाँ पे मुझे लग रहा है भाई ये तो फिनिश कर देगा मुझे। ओ तो भाई यहाँ पे मैं बिल्कुल बाल बाल बचा हूँ यहाँ पे लिंक्स वाले बंदे से, जिसके पास गैलोरी वाले वेपन से। तो यहाँ पे ये सामने की तरफ देखो भाई एक चूज़ा घूम रहा है जो कि बैकन कैप्चर कर रहा है, इसको मारने की कोशिश करते हैं लोकी वाले बंदे को। और इसको डैमेज भी जा रहा है मुझे लग रहा है। ओके यहाँ पे किल मिल चुका है मेरे को। अब यहाँ से हम इस वाले लिनक्स वाले बंदे के साथ फाइट लेंगे। और ये लिनक्स वाला जो बंदा है ना भाई, ये मुझे लग रहा है कि मार देगा क्योंकि यार इतना ज़्यादा वेपन्स इसके हार्ड है बहुत ज़्यादा। एंड यहाँ पे भाई मेरा जो स्काई रोस है उसके वेपन जो है लॉन्ग रेंज के नहीं है, शॉर्ट रेंज के है। तो यहाँ पे ये वाला बंदा जो है ना मार सकता है मेरे को, जैसे मैं यहाँ पे इसको मारने की कोशिश करूँगा। एंड यहाँ पे देखो मेरी एच पी चली गई और यहाँ पे मैं फिनिश हो चुका हूँ। अब यहाँ पे ले लेते हैं हम अपना बायू लुचाडोर, और यहाँ पे सामने की तरफ एक टाइटन है, इसको मारते इसकी एच पी कम है। एंड यहाँ पे भाई ओके टाइटन स्लेयर, यहाँ पे एक एक टाइटन को किल कर दिया है। और यहाँ पे ये लिनक्स वाले बंदों को मारने की कोशिश करते हैं, दो दो लिनक्स वाले बंदे एक साथ भाई। ओके यहाँ पे भाई इसको तो मार दिया यार, क्या ही गंदा खेल रहा है भाई ये वाला बंदा, काफ़ी बढ़िया खेल रहा है। एंड यहाँ पे इसने फेस फिर से फेस शिफ्ट कर लिया। एंड मैं इसको यहाँ पे डैमेज पे डैमेज दिए जा रहा हूँ। और यार ये एबिलिटी कंटिन्यू यूज़ कर रहा है। एंड इसके पास मुझे यहाँ पे जहाँ तक मुझे लग रहा है कि इसके पास जो लेवी पायलट है वो यूज़ कर रहा है, क्योंकि उसके पास यहाँ पे एबिलिटी उसकी काफ़ी बढ़िया बना देता है वो। एंड उसका यहाँ पे बार बार से जो हाइड कर देता है वो उसी की वजह से होता है। तो यहाँ पे इसको डैमेज देते हैं। ओके ओके ओके, तो ये अपने बंदों को मार रहा था तो इसको यहाँ पे पीछे से डैमेज दिया। ओके यहाँ पे डबल किल हो चुका है और यार ये फिनिश हो गया। अब यहाँ पे एक और लिनक्स वाला बंदा है शायद, ये क्या कर रहा है भाई, यहाँ कोने में लगा खड़ा है। वो किसने एबिलिटी यूज़ की है एंड टाइम पे। और यहाँ पे इसको बचाने के लिए भाई क्या ही बात है भाई, कैसे आया एकदम से बंदा भाई इसको बचाने के लिए। एंड यहाँ पे हम जंप करेंगे, ओके जंप करते, लेकिन यहाँ पे भाई उससे पहले वो फिनिश हो गया है, तो ये बच गया यहाँ पे। एंड यहाँ पे सामने की तरफ एक और बंदा है जो कि ऑफियन वाला है, काफ़ी ज़्यादा फाइट ले रहा है तगड़ी। एंड यहाँ पे मैंने जंप किया और सीधा इसके सामने। ओके या फिर से फेस शिफ्ट कर लिया इसने, तो यार ओके इसको देते डैमेज, यहाँ पे इसको डैमेज दिया, ये वाला फिनिश। ऑफियन वाला बंदा पीछे की तरफ भाग रहा है बच के मुझसे, एबिलिटी अपनी चार्ज कर रहा है ताकि मुझे मार सके। और यहाँ पे इसने एबिलिटी चार्ज भी कर लिया और मुझे डैमेज दे रहा है, बट यहाँ पे मैंने अपना जो सुरक्षा कवच है वो बना लिया है, ठीक है। और ये वैसे ही ना मर जाए मुझे मारते मारते। <laughs> तो यहाँ पे ये वाला बंदा जो है ना वो फिनिश हो चुका है। और अभी इसके पास शायद टाइटन बचा होगा अभी, यहाँ पे शायद टाइटन है या फिर कुछ और है, नहीं टाइटन ही है। और यहाँ पे अपने बंदों को काफ़ी ज़्यादा डैमेज दे रहा है, तो मैं एक बार जंप करके इसके पास जाने की कोशिश करता हूँ। Okay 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 okay, यहाँ पे डैमेज तो काफ़ी पड़ रहा है, बट यहाँ पे भाई वो काफ़ी ज़्यादा हील हील गेन कर रहा है। एंड यहाँ पे भाई बच रहा है। और यहाँ पे ऑलमोस्ट यहाँ पे इसको मैंने ख़त्म ही कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाला स्काई रोज वाला बंदा जो है ना, ये वाले बंदों को मैं मारने की कोशिश करता हूँ क्लोज रेंज में जाके, क्योंकि लॉन्ग रेंज में तो ये फेस शिफ्ट कर लिया इसने फिर से। तो यहाँ पे भाई स्काई रोज के साथ ये मसला है कि जैसे यार ये अपनी जो एबिलिटी है उसको आ, मतलब अनलॉक करता है, उसके बाद इसको मारना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। पर इसको यहाँ पे डैमेज पे डैमेज दिए जा रहा हूँ। एंड यहाँ पे एक और किल मिल चुका है मैं यहाँ पे बाई स्ट्राइक के साथ। एंड सामने बस एक लिनक्स वाला बंदा और पीछे से भी एक बंदा आ चुका है भाई, इसको डैमेज देता हूँ। ओहो भाई यार इसका पता ही नहीं था भाई, इसने तो मार दिया था ऑलमोस्ट मेरे को।
इसको डैमेज देते जा रहा हूँ। ओ ओ भाई मैंने देखो यहाँ पे क्या ही गजब का यहाँ पे रिफ्लेक्टर यूज़ किया है। एंड यहाँ पे भाई इसी के साथ विक्ट्री हो जाते हैं एंड ये वाला जो आ, गेम है वो हम जीत जाते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे हमने कितने किल किए हैं और कितने हमारे पास यहाँ पे किल हुए इस मैच के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे तीन हमने बैकन कैप्चर किए, नौ हमारे किल थे और यहाँ पे चार असिस्ट के किल मिले। तो ये था हमारा कुछ लिनक्स के साथ गेम प्ले। तो I hope ये वाला गेम प्ले आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इसके बाद कोई प्रॉब्लम है या फिर कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड तब तक के लिए बाय बाय।